हाय दोस्तों, आज इस वीडियो में बात करने वाला हूं
OMKar ANANTA के बारे में। ओमकार डेवलपर हैं। वैसे तो काफ़ी सारा न्यूज़ में और इसमें मालूम पड़ा है कि भाई ओमकार डेवलपर जो हैं काफ़ी सारा उनका प्रोजेक्ट रुका हुआ है, केसेस चल रहे हैं। बट मैं ये OMKar ANANTA की मार्केटिंग इसलिए कर रहा हूँ और आप तक पहुँचा रहा हूँ क्योंकि ये बिल्डिंग में बिल्डर का कोई इन्वॉल्वमेंट नहीं है। भले प्रॉपर्टी आपको फर्स्ट एग्रीमेंट मिलेगा, बट ये सोसाइटी रजिस्टर हो चुकी है। प्रॉपर्टी OMKar ANANTA का ओसी आ चुका है, यानी ऑक्यूपेंसी सर्टिफिकेट आ चुका है। तीसरा एक और रीजन, सबसे बड़ा रीजन ये है कि ये GOREGAON फिल्म सिटी का जो एरिया है वहाँ पे कोई भी प्रॉपर्टी ये प्राइस में नहीं है जो ये प्राइस देने वाले हैं। बहुत ही अट्रैक्टिव प्राइस में सेल कर रहे हैं और इसलिए मैं ये वीडियो बना रहा हूँ क्योंकि टाइटल क्लियर है और प्राइस अट्रैक्टिव है। बाकी सारी फैसिलिटीज जिस तरह नॉर्मल बिल्डिंग्स में है सब वैसे ही है। 24 आवर्स वाटर है, ओसी आ चुका है। तो आज इसी OMKar ANANTA के बारे में बात करेंगे इस वीडियो में।
मैं Vikas Barnwal, channel partner of builder and property dealer, Mumbai से स्वागत करता हूं एक बार फिर से हमारे इस YouTube channel property plaza Vikas Barnwal में।
एक बार आपको मैं दिखाता हूं कि किस टाइप की प्रॉपर्टी है और मैं जो बात कर रहा हूं रीजनेबल प्राइसिंग का, वो मैं प्रॉपर्टी दिखाने के बाद बात करूंगा कि क्या रीजनेबल प्राइस दे रहे हैं, कितने में दे रहे हैं। पहले आइए प्रॉपर्टी देखते हैं। 2 BHK का फ्लैट है, इसमें किस टाइप का है, एलिवेशन कैसा है, एंट्रेंस लॉबी कैसा है, ये मैं दिखाता हूँ। उसके बाद फिर साइजिंग और प्राइसिंग की बात करूँगा। दोस्तों ये मेन एंट्रेंस है OMKar ANANTA का। यहाँ से वॉकिंग आप जाते हैं तो 5 से 7 मिनट के वॉकिंग डिस्टेंस पे आपको GOREGAON फिल्म सिटी आ जाता है। तो जो फिल्म सिटी में काम करने वाले लोग हैं उनके लिए तो बहुत ही बढ़िया कनेक्टिविटी है। यहाँ से आपको ज़्यादा ट्रैवलिंग का कुछ टेंशन नहीं होगा। यहाँ से आप वॉकिंग भी जा सकते हैं। अगर आपके पास स्कूटी, बाइक, कार कुछ भी हो तो ईजिली आप पहुँच जाते हैं GOREGAON ईस्ट के एरिया में। ये मैं आपको एंट्रेंस दिखा रहा हूँ कॉम्प्लेक्स में जाने के लिए। ये कुछ 30-40 सेकंड का है। ये देख रहे हैं आप, ये 4 से 5 माला 6 माले तक सिर्फ इसमें पोडियम पार्किंग ही दिया हुआ है। उसके बाद पहला माला ही स्टार्ट होता है इसमें लगभग 7 माले से, और आप जब 5-6 माले पे प्रॉपर्टी, 5th 6th floor पे प्रॉपर्टी लेते हैं तो लगभग आप 12th पे पहुंच जाते हैं। और ऊपर आप देखें तो एक हाइट पे ये बिल्डिंग बना हुआ है, तो काफ़ी बढ़िया एक वहाँ से व्यू मिलता है। ये इसका पोडियम जो फर्स्ट फ्लोर है ये लगभग 6 माले पे, 6-7 माले पे इसका फर्स्ट फ्लोर आता है। और हाइट पे होने के कारण यहाँ से आपको व्यू बहुत खूबसूरत मिलता है। चारों तरफ एक नेशनल पार्क का व्यू मिलता है, सिटी का भी व्यू मिलता है। जब आप देखेंगे आगे मैं फ्लैट से आपको दिखाता हूँ।
ये इसका एंट्रेंस लॉबी है। हर एक एंट्रेंस लॉबी इतना ही डेकोरेटेड खूबसूरत बनाया है ओमकार डेवलपर ने। और यहाँ से मैंने अभी सिक्योरिटी को हटाया है because अभी वीडियो शूट कर रहा था मैं इसके लिए। सारे हाई स्पीड लिफ्ट दिया है और बैक साइड भी इसका ओपन स्पेस है। ये इसका इमरजेंसी एग्जिट है। इमरजेंसी एग्जिट यानी स्टेयरकेस है, सीढ़ी है। अभी तो कितना जितने हाई स्पीड लिफ्ट आ गए इतने ऑप्शंस रहता है कि सीढ़ियों की जरूरत नहीं पड़ती है, उसको इमरजेंसी एग्जिट बोलते हैं। लेकिन नॉर्मली जो लोग हेल्थ के लिए अवेयर हैं वो सीढ़ी का इस्तेमाल आज भी करते हैं। 8 माले 10 माले में रहते हैं तो वो वॉकिंग नीचे जाते हैं और वॉकिंग ऊपर भी जाते हैं ताकि उनका हेल्थ स्ट्रांग रहे, अच्छा रहे। तो उसके लिए भी आप स्टेयरकेस यूज़ कर सकते हैं। इस चीज़ को मैं भी फॉलो करता हूँ, कभी कभी मैं खुद भी स्टेयरकेस से ही जाता हूँ because आप देखें तो एक अच्छा वॉक हो जाता है आपके बॉडी हेल्थ के लिए। हर एक फ्लैट में आपको पार्किंग मिल जाता है। पार्किंग के भी ऑप्शंस काफ़ी हैं। आप ये देख सकते हैं हाइट पे बिल्डिंग बनने का और हाइट पे फ्लैट लेने का बेनिफिट ये है कि आपको एयर का वेंटिलेशन, सनलाइट, एयर आपको बहुत ही बढ़िया चारों तरफ से घर में मिलता है और एक पॉजिटिव वाइब्स चारों साइड से बना रहता है। अभी देखते हैं इसका 2 BHK की प्रॉपर्टी किस टाइप का है। काफ़ी बढ़िया एक स्पेसियस, वैसे तो ओमकार वालों ने जहाँ जहाँ पे भी बनाया है इनका फ्लैट काफ़ी बढ़िया स्पेसियस रहता है। और इसमें आपका प्रॉपर्टी खरीदने का एक प्लस पॉइंट ये है दोस्तों कि यहाँ पे OC occupancy certificate आ चुका है, सोसाइटी हैंडओवर हो चुका है। आपका जैसे प्रोसेस खत्म होता है पूरा पेमेंट जाता है, आपको लॉक इन की चाबी मिल जाता है। तो यहाँ पे कुछ भी आपको देखना समझना नहीं है, पैसा देना है, लॉक इन की फ्लैट लेना है। यहाँ पे ये जो लिविंग डाइनिंग आपने देखा है, इसमें dining area, living area, TV unit area आप सेट कर सकते हैं अपने इंटीरियर डेकोरेटर को बुला के। ये इसका कॉमन वॉशरूम है। कॉमन वॉशरूम में एक एक्स्ट्रा अंदर के साइड को मैं लेके दिखा रहा हूँ कि यूटिलिटी स्पेस दिया हुआ है जहाँ पे आप वॉशिंग मशीन रख सकते हैं। एक यूटिलिटी स्पेस इसमें एक एक्स्ट्रा जगह दिया हुआ है मास्टर बेडरूम में। मास्टर बेडरूम में जगह दिया हुआ, वहाँ पे भी आप चाहें तो वॉशिंग मशीन रख सकते हैं या एक्स्ट्रा कुछ यूज कर सकते हैं। दोनों में कहीं भी जगह आपको कंफर्टेबल लगे तो आप कर सकते हैं। किचन में सर्विस प्लेटफॉर्म, गैस प्लेटफॉर्म दिया हुआ है, अपर कैबिनेट्स दिया हुआ है। ये एज it is आपको मिलेगा, सारे फ्लैट्स में इन्होंने ऐसे ही दिया है। तो मॉड्यूलर किचन अगर आप बनाना चाहें अलग से तो बना सकते हैं, अदरवाइज इन्होंने तो आपको बना के दिया ही है। और ऐसा नहीं अच्छा मटेरियल यूज़ किया है, सारे ब्रांडेड मटेरियल इन्होंने यूज़ किया है। तो आपको कुछ भी चेंज करने की जरूरत नहीं है, सिर्फ आपको फर्नीचर बनाना पड़ेगा। अभी मैं आपको कॉमन बेडरूम दिखा रहा हूँ। Common bedroom in the sense इसमें अटैच्ड वॉशरूम नहीं है। कुछ लोग कॉमन बेडरूम बोलते हैं, कुछ लोग किड्स बेडरूम बोलते हैं, कुछ लोग इसको गेस्ट बेडरूम बोलते हैं, अपने अपने हिसाब से बोलते हैं।
और इसमें बालकनी नहीं है, लेकिन एक बड़ा सा छज्जा दिया हुआ है जहाँ पे आप अगर बाद में सोसाइटी परमिशन देती है तो आप ग्रिल लगा के उसको कवर कर सकते हैं, जब बालकनी यूज़ कर सकते हैं। अदरवाइज कुछ स्टोरेज रखना हो तो आप रख सकते हैं, एसी का आउटडोर रख सकते हैं, ऐसे अलग अलग ऑप्शंस में यूज़ कर सकते हैं। अभी मैं आपको लेके चलता हूँ, मास्टर बेडरूम दिखाता हूँ। मास्टर बेडरूम में एंटर करते ही आपको राइट हैंड साइड पे, फर्स्ट राइट हैंड साइड पे मास्टर बेडरूम का वॉशरूम मिलता है। Master bedroom in the sense attached washroom, इसमें आपको बाहर यूज़ करने नहीं जाना है, आपको मास्टर बेडरूम अटैच्ड वॉशरूम मिल जाता है। इसमें wash basin area, commode area, bath area तीनों को अलग अलग सेक्शन में डिवाइड किया हुआ है। उसके जब आप आगे बढ़ते हैं तो आपको मैं पूरा बेडरूम दिखा रहा हूँ, जिसमें एल शेप में विंडो दिया हुआ है और इसमें भी एक एक्स्ट्रा जगह दिया हुआ है जहाँ पे आप चाहें तो मंदिर बना सकते हैं, कुछ एक्स्ट्रा कुछ भी कर सकते हैं, इतना जगह यहाँ पे दिया हुआ है। वैसे तो दोस्तों बता दूं कि गांव में जो घर होते हैं वहाँ तो 4-5 फुट 10 फुट मायने नहीं रखता, लेकिन फ्लैट्स में 1-1 फुट मायने रखता है, because इतनी फैसिलिटी होती है। एल शेप में विंडो होने का एक बेनिफिट ये है कि आपको दो साइड से वेंटिलेशन मिल जाता है। अगर ईस्ट से हवा चलता है तो नॉर्थ में निकल जाता है और अगर वेस्ट से हवा चलता है तो नॉर्थ से साउथ में निकल जाता है। तो ये एल शेप में विंडो जो बिल्डर देते हैं यही इंटेंशनली देते हैं कि उसमें एक पॉजिटिव वाइब्स बना रहे, हवा का फ्लो हमेशा बना रहे, सनलाइट भी बना रहे, जिस भी दिशा से धूप आता हो दोनों दिशाओं से हवा और धूप फ्लैट के अंदर आए। स्क्वायर में हॉल है बट काफ़ी बड़ा स्पेस इन्होंने दिया है, करीबन 650-700 स्क्वायर फुट का फ्लैट है, वो मैं आगे आपको बताऊंगा। और ये फ्लैट जो मैं GOREGAON का आपको दिखा रहा हूँ दोस्तों, आपको बता दूं यहाँ पे इन्वेस्टमेंट करने का भी एक अलग ही बेनिफिट है। अगर आप इन्वेस्टमेंट के तौर पे भी लेते हैं, नहीं भी रहना हो ना तो भी आपको फायदा है। यहाँ पे करीबन 50,000 to 60,000 rent आता है। जनरली आप देखें कमर्शियल में ये रेंट नहीं आता। कमर्शियल में अगर आप जाते हैं ना तो वहाँ पे आपको 50,000 रुपया अगर आपको रेंट चाहिए, 50,000 रेंट चाहिए तो आपको 1.5 करोड़ यानी 1.5 करोड़ रुपया आपको इन्वेस्टमेंट करना पड़ेगा, तब आपको 50-55 हज़ार भाड़ा मिलेगा। यहाँ आपको 1.30, 1.25, 1.50, 1.40 इन्वेस्टमेंट करने के बाद ही आपको सिर्फ सीधा सीधा 55,000 रुपये भाड़ा मिल रहा है, रेंट मिल रहा है। तो ये एक बहुत बढ़िया बेनिफिट है इन्वेस्टर्स के लिए भी। अगर आप रियल यूज़र हैं तो आपके लिए तो सोने पे सुहागा है, क्योंकि सस्ते में मिल रहा है। ये एरिया में 2 करोड़ 2.5 करोड़ के नीचे फ्लैट नहीं है। और यहाँ पे टाइटल के मामले में आपको देखना नहीं है। ये इसका पोडियम पार्किंग है, जिम्नाशियम भी है इससे, लेकिन जिम्नाशियम में लोग जिम में वर्कआउट कर रहे थे तो मैं वहाँ पे वीडियो परमिशन मिला नहीं, because वहाँ पे जो मेंबर्स हैं सोसाइटी के उनका फेस आ जाता था, इसके लिए हमने वहाँ पे लिया नहीं। इसमें एक जिम्नाशियम भी है और ये पूरा पोडियम पार्किंग है।
और अभी मैं डिटेल आके बताऊंगा कि क्या प्राइजिंग साइजिंग वगैरह है फ्लैट का, वो भी आप जान लें दोस्तों।
OMKAR ANANTA के बारे में वैसे तो काफ़ी लोग जानते हैं, फिर भी कुछ प्रीवियस प्रोजेक्ट में बता दूं। Omkar Majeswadi, Omkar BK crossing phase 2, Omkar Vayu, Omkar Altamonte, Omkar Signet, Omkar Galaxy, Omkar Meridia, Omkar 1973, ऐसे कई प्रोजेक्ट इन्होंने डेवलप किया है वर्ली, बोरीवली, दादर, कांदिवली, मलाड के एरिया में। अब मैं इस प्रोजेक्ट की बात कर रहा हूँ OMKAR ANANTA का। जब अपने अभी फ्लैट देखा है, किस टाइप की प्रॉपर्टी, एलिवेशन सब मैंने आपको दिखाया। और बगल में ही GOREGAON फिल्म सिटी है। फिल्म सिटी के ज़्यादातर लोग वहाँ पे परचेस कर चुके हैं प्रॉपर्टी। बहुत ही बढ़िया लोकेशन भी है। रेडी टू मूव ओसी के साथ ये प्रॉपर्टी है। 3.5 एकड़ का, 3.5 एकड़ का लैंड पार्सल है, इनका लैंड एरिया है। लगभग 37 स्टोरी टावर है, 2 विंग की पूरी सोसाइटी है ये। हर एक फ्लोर पे 6 फ्लैट, 4 हाई स्पीड लिफ्ट और 2 स्टेयरकेस है। 3 लेवल इसका पोडियम पार्किंग है और 4th level इसका एमिनिटीज है और 5th level से इसका रेसिडेंशियल स्टार्ट हुआ है। 5वें माले से इसका फ्लैट बनना शुरू हुआ है, यानी फर्स्ट फ्लोर आपका 5th floor पे आता है। 4 माले पे भी अगर आप घर लेते हैं तो आप ग्राउंड फ्लोर से देखें तो लगभग 10 माले पे पहुंच जाते हैं। ओसी रिसीव्ड प्रोजेक्ट है ये। IT park और फिल्म सिटी का दोनों साइड का व्यू है। बैक साइड का आप देखें तो आपको नेशनल पार्क का व्यू मिलता है। लोकेलिटी इसमें कॉस्मो है, ज़्यादातर तो हिंदू ही हैं बट कॉस्मो भी हैं। सभी बैंकों से अप्रूव्ड है। किसी भी बैंक से आप लोन लेना चाहें तो इजीली आपको लोन हो जाएगा, जिसमें SBI, Kotak, HDFC, LIC, क्योंकि बिल्डिंग की ओसी आ चुकी है तो वो सब बातों में कुछ समझना नहीं है। कॉन्फ़िगरेशन इसमें सिर्फ 2 BHK है। 2 BHK में ही 3 टाइप का 2 BHK है, बड़े छोटे अलग अलग साइज में, जो मैं आपको अभी आगे बताने जा रहा हूँ। 2 BHK का कारपेट एरिया जो सबसे नॉर्मल है वो 644 है, यानी 644 स्क्वायर फुट का इसका कारपेट एरिया है। 644 यानी लगभग 650 स्क्वायर फुट कारपेट एरिया काफी बढ़िया होता है। और ये जो प्राइस दे रहे हैं दोस्तों, ये प्राइस आपको पूरे GOREGAON में वहाँ पे देखें तो जनरली वहाँ का जो प्राइजिंग चल रहा है करीबन 2-2.25 करोड़ के आसपास चल रहा है। इसकी जो प्राइजिंग है 1.30 CR all inclusive price है। अभी जो हमने वहाँ पे 1-2 प्रॉपर्टी सेल किया है ये 130 CR 1.30 CR में 1 करोड़ 30 लाख रुपए में ऑल इंक्लूसिव दे रहे हैं आपको विद पार्किंग। तो ये एक बहुत बड़ा प्लस पॉइंट है। दूसरा 663 यानी 663 स्क्वायर फुट का जो फ्लैट है वो 135 और थर्ड जो है 2 BHK 160 वो उसका 752 यानी लगभग 750 स्क्वायर फुट का फ्लैट है। तो ये 3 टाइप के फ्लैट है। ये जो मैं प्राइस बता रहा हूँ ये इसका कोटिंग प्राइस बता रहा हूँ। ये प्राइस इसमें भी अच्छा खासा नेगोशिएबल होगा।
मैं प्राइजिंग की बात करूं दोस्तों तो जब आप ये वीडियो देख रहे हैं उस टाइम पे एग्जैक्ट क्या होगा वो मैं आपको बताऊंगा, because एक बार जब प्राइजिंग बता देते हैं तो वीडियो अगर 10 दिन 15 दिन एक महीना आगे पीछे हो जाता है तो फिर प्राइजिंग बिल्डर का कभी उनके सेल्स के हिसाब से चेंज भी होता रहता है। तो एग्जैक्ट प्राइजिंग आपको मैं बता दूं, फिर बाद में प्राइस चेंज हो जाए तो वो एक मिसअंडरस्टैंडिंग हो जाती है। तो आप मुझे एग्जैक्ट, जैसे जब ये वीडियो आप देख रहे हैं तो आप मुझे फ़ोन करें, मैं एग्जैक्ट आपको बताऊंगा कि उसका फ्लैट कॉस्ट बॉटम प्राइस क्या है, उसका ऑल इंक्लूसिव प्राइस क्या आएगा उस वक्त के अनुसार।
OMKAR ANANTA के गिफ्ट वाउचर की बात करूं, हर एक प्रोजेक्ट में हम लोग जिसके भी प्रमोशन करते हैं उसमें हम होलसेल में 100-200 फ्लैट बेचते हैं और आप 1-2 फ्लैट खरीदते हैं या 3 फ्लैट खरीदते हैं तो आपका जो परचेसिंग है और हमारा जो सेलिंग का जो क्वांटिटी है वो काफ़ी फ़र्क होता है। मैं और हमारी टीम करीबन 50 से 60 लोग की टीम है हमारी, हम लोग 100-200 फ्लैट बेचते हैं तो हम लोग जो प्राइजिंग में हमें मिलता है बिल्डर से डिस्काउंट मिलता है और आपके जो प्राइजिंग में मिलता है बहुत फ़र्क होता है दोस्तों। तो हमारे जो होलसेल का जो डिस्काउंट प्राइस मिलता है उसमें से कुछ part as a gift voucher हम अपने कस्टमर्स को प्रोवाइड करते हैं। इसमें जो गिफ्ट वाउचर है 2 BHK का, सीधा सीधा इसमें हम लोग 2 BHK के ऊपर स्ट्रेट 50,000 का गिफ्ट वाउचर है। अगर आप हमारे चैनल के थ्रू बुक करते हैं तो वहाँ का जो बॉटम प्राइस है उसमें भी हम आपको करवा के देंगे डील। साथ ही साथ हमारी ओर से गिफ्ट वाउचर भी 50,000 का रहेगा। साथ ही साथ हमारी टीम जो आपको सर्विस देगी वो तो देगी ही। ये आपको हमारे साथ डील करने का एक्स्ट्रा बेनिफिट है दोस्तों। आपको प्रॉपर्टी परचेस करने के लिए ऊपर दिए हुए नंबर पे हमें आप फ़ोन करें, मैं और हमारी टीम पूरी हेल्प करेंगे आपको प्रॉपर्टी परचेस करवाने में दोस्तों। और ये जो गिफ्ट वाउचर है ये जब मैं अनाउंसमेंट कर रहा हूँ वीडियो में, इसके बाद 1 साल तक लागू रहेगा। 1 साल के बाद फिर हम देखेंगे उसको एक्सटेंड करना है कि नहीं, लेकिन 1 साल तक ये लागू रहेगा कि 1 साल के अंदर अगर आप प्रॉपर्टी परचेस करते हैं तो ये गिफ्ट वाउचर आपको हमारी ओर से मिलेगा दोस्तों।
मिलूंगा नई वीडियो में नए प्रॉपर्टी के इन्फॉर्मेशन के साथ। जो भी कोई फ़ायदे की प्रॉपर्टी होगी या डिस्काउंट की प्रॉपर्टी, ऑक्शन की प्रॉपर्टी या अर्जेंट सेल की प्रॉपर्टी होगी, उसमें नई वीडियो के साथ फिर से मैं हाजिर होऊंगा। तब तक के लिए फ्रेंड्स हमें दीजिए इजाज़त दोस्तों, नमस्कार।